Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री का पेंशन को लेकर के बड़ा ऐलान जारी हो चुका है, क्योंकि दिवाली से पहले बढ़ेगी पेंशन और अब जो पेंशन मिलेगी वह चार हज़ार पाँच सौ यानी कि पैंतालीस सौ रुपये, पैंतालीस सौ रुपये मिलने वाली है। और सबसे पहले किन पेंशन धारकों की यह पेंशन बढ़ाई जाएगी, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने क्या ऐलान किया है, क्या घोषणा की है, वह भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए बताते हैं कि सबसे पहले पेंशन किन लोगों की बढ़ाई जाएगी। दिवाली से पहले फेस्टिवल सीजन में कर्मचारी और पेंशनरों समेत अन्य वर्गों को सौगात के मिलने का सिलसिला जारी है। एक तरफ केंद्र के द्वारा डीए बढ़ाए जाने के बाद उत्तर प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों और पेंशनरों के डीए में चार प्रतिशत की वृद्धि और दीपावली बोनस को लेकर तैयारियाँ जोरों पर चल रही हैं। देखिए, यह तो आप जानते ही हैं कि केंद्र सरकार ने जो केंद्रीय कर्मचारी हैं और पेंशनर हैं उनके डीए में चार प्रतिशत की वृद्धि की थी। वहीं उत्तर प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर के डीए में चार प्रतिशत की वृद्धि और दिवाली बोनस को लेकर के तैयारी चल रही है। वहीं दूसरी तरफ निराश्रित महिलाओं के लिए भी अच्छी खबर आई है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने निराश्रित महिलाओं को मिलने वाली पेंशन राशि में वृद्धि करने का ऐलान किया है। यानी कि जो निराश्रित महिला है, जो विधवा महिला है, उनकी पेंशन राशि में वृद्धि करने का ऐलान किया है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार औरैया में एक जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम ने कहा कि आने वाले समय में निराश्रित बहनों को मिलने वाली पेंशन की राशि में वृद्धि की जाएगी। कोई समाज तब तक स्वावलंब व सशक्त नहीं हो सकता जब तक आधी आबादी सुरक्षित व सम्मान के साथ जीवन यापन नहीं कर रही हो। वर्तमान में इन्हें एक हज़ार रुपये महीना की पेंशन मिलती है। सीएम के इस ऐलान के बाद माना जा रहा है कि भाजपा के संकल्प पत्र के अनुसार इस राशि को बढ़ाकर एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह किया जा सकता है। तो यह जो पेंशन राशि है वह एक हज़ार पाँच सौ रुपये यानी कि पंद्रह सौ रुपये महीना किया जा सकता है और फ़िलहाल यह एक हज़ार रुपये महीना मिल रही है।
सीएम योगी ने कहा है कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत बेटी के जन्म लेने से स्नातक की पढ़ाई के लिए राज्य सरकार अब तक पंद्रह हज़ार रुपये दे रही है। नए सत्र में इसे बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये करने का निर्णय लिया जा चुका है। यानी कि जो कन्या सुमंगला योजना है उसमें पंद्रह हज़ार रुपये अभी तक मिल रहे हैं और नए सत्र में इसे बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये कर दिया जाएगा। बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को दो यूनिफॉर्म, जूता, मोजा, बैग, किताब, स्वेटर देने की व्यवस्था तय कर दी गई है। दाखिला होने पर बारह सौ रुपये परिवार के अकाउंट में चले जाते हैं। डबल इंजन की सरकार ने तय किया है कि परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो बेटी की जिम्मेदारी सरकार लेगी। तो साथियों, जो औरैया में जनसभा हुई उसमें मुख्यमंत्री ने यह घोषणा की, यह बात की और उसमें कहा गया कि जल्द ही सबसे पहले जो निराश्रित महिला हैं, विधवा महिला हैं, उन लोगों की पेंशन बढ़ा करके एक हज़ार पाँच सौ रुपये महीना की जाएगी, जो भाजपा ने अपने संकल्प पत्र में भी वायदा किया है। तो यह पेंशन लाभार्थियों के लिए, जो vidhwa pension लाभार्थी हैं, उनके लिए बड़ी अच्छी खबर है, क्योंकि अब इन्हें पेंशन जल्द ही एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके पंद्रह सौ रुपये महीना मिलने वाली है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।